नमस्कार। SME Express के सेशन में हम माइक्रो स्मॉल मीडियम एंटरप्राइजेस के एक प्रमुख चैलेंज डिलेड पेमेंट्स पर फोकस करेंगे। दरअसल इस मुद्दे के समाधान के लिए कदम तो कई उठाए गए हैं, पर आखिर इसका कितना इंपैक्ट हुआ है, एमएसएमई इंडस्ट्री के साथ मिलकर हम इसी को समझने का प्रयास करेंगे। साथ ही ये भी जानेंगे कि आखिर इस फ्रंट पर किस तरह के और मेजर्स की जरूरत है। SME Express के सेशन में हमें ज्वाइन कर रहे हैं Prashant Girbane, DG Maratha chamber of commerce industries and agriculture MCCIA। Prashant ji, जैसे राजीव जी ने बताया, डिलेड पेमेंट्स को एड्रेस करने के लिए स्टेप्स तो लिए गए हैं, पर इनका कितना असर हो रहा है, आपके रीजन में MSMEs क्या बता रहे हैं और ये कितना जरूरी है कि अनिश्चित माहौल में MSMEs को इस मोर्चे पर सपोर्ट किया जाए?
ये बहुत सही है सौरभ जी कि जैसे राजीव जी भी पहले कह रहे थे कि ये पेरिनियल इश्यू है। हम भी यही सुनते आते हैं जब महाराष्ट्र में हम MSMEs से बात करते हैं कि हमारा जो पेमेंट है MSMEs का, जो बड़ी कंपनियों से आना है, वो टाइम पर नहीं आता, इसलिए बहुत बड़ी दिक्कत है। अच्छा, कुछ कंपनीज तो है टाटा जैसी जो कि टाइम पर पेमेंट कर देती हैं, अच्छी कंपनीज भी कुछ हैं, बट बहुत सारी बड़ी कंपनियाँ टाइम पर पेमेंट नहीं करती, उससे वर्किंग कैपिटल पर इंपैक्ट आता है। कई सारी MSMEs तो कहती है कि बड़ी कंपनियों का वर्किंग कैपिटल हम लोग फंड कर रहे हैं, यानी बड़ी कंपनियाँ rather than taking working capital loan from big banks, वो हम लोगों को डिलेड पेमेंट करके अपना वर्किंग कैपिटल का इंतजाम कर रहे हैं, और वो सही नहीं है। अब जब देखते हैं हम MSMEs को जब पूछते हैं कि भाई 180 डेज जीएसटी क्रेडिट रिवर्सल जो स्कीम है, तब उसके बारे में उनका बहुत अच्छा फीडबैक है कि 180 डेज से कम से कम जो 180 डेज के बाद दे रहे थे, अभी कम से कम 180 डेज में दे रहे हैं जीएसटी के बाद, सो that's good. दूसरी बात आती है फैसिलिटेशन काउंसिल की। फैसिलिटेशन काउंसिल अच्छी बात है, पर देखिए नंबर्स फैसिलिटेशन काउंसिल के पूरे देश भर में दस बीस हजार करोड़ रुपए सिर्फ इतना ही फैसिलिटेशन काउंसिल में इतने ही इनवॉइसेस पे चर्चा होती है, इतने इनवॉइसेस पे एक्टिविटी होती है। अब डिलेड पेमेंट का टोटल साइज देखा जाए, अब डन एंड ब्रैडस्ट्रीट ने कुछ रिसर्च किया है, इसके ऊपर एक रिपोर्ट निकाली है ओमडीआर नेटवर्क के साथ में और जीएएमई नाम की एक संस्था है उनके साथ में। ये डन एंड ब्रैडस्ट्रीट की रिपोर्ट कह रही है कि टोटल डिलेड पेमेंट का साइज लगभग 10 लाख करोड़ है। अब ये 10 लाख करोड़ कहां, दस हजार करोड़ कहां सिर्फ, ठीक है, तो एक परसेंट भी इश्यू फैसिलिटेशन काउंसिल तक नहीं आ रहा है। अब फैसिलिटेशन काउंसिल का रिकॉर्ड अगर आप देखें लेटेस्ट, तो 52% उसमें से रिजॉल्व होते हैं, हाफ, वो भी 1% ऑफ 50 यानी 0.5% of the overall issue is getting resolve through facilitation council. 43 भी कब लागू होता है? ईयर के एंड में, यानी अगर आप अप्रैल मई में कोई छोटी कंपनी से कुछ सामान खरीदते हैं तो उसका पेमेंट आप मार्च एंड तक डिले कर पाते हैं तो ये तो ठीक नहीं रहा, या तो कम से कम पाँच छह महीने डिले करते हैं। तो होना ये चाहिए, कई सारी MSMEs हमें ये बता रही है कि जैसे ईएसआई और पीएफ में होता है, rather than waiting till end of the year, हर महीने के एंड में पेनाल्टी लागू होनी चाहिए 43 बी की। तो ये एक एडिशनल संशोधन अभी 43 बी में जरूरी है। इसका सबसे बढ़िया सॉल्यूशन ये होगा, जो हम पहले भी पहले भी कह चुके हैं कि जीएसटी इनवॉइस जो हब है, जीएसटी इनवॉइस जो डेटाबेस है, उसे अगर आप ट्रेड्स प्लेटफॉर्म से कनेक्ट करें तब every invoice would be available for trade discounting and that would be lakh दुखों की एक दुआ।
प्रशांत जी, सीपीएसईज और वो सभी कंपनीज जिनका टर्नओवर 500 करोड़ और उससे ज्यादा है, उनके लिए सरकार की ओर से इंस्ट्रक्शंस थी कि ट्रेड्स प्लेटफॉर्म पर ऑनबोर्ड हों ताकि मल्टीपल फाइनेंसर्स के जरिए ट्रेड रिसीवेबल्स के डिस्काउंटिंग को फैसिलिटेट किया जा सके। इसको आखिर कैसे गति दी जा सकती है? प्रशांत जी, चलते हुए डिलेड पेमेंट्स को लेकर क्या कोई और सुझाव आप शेयर करना चाहेंगे?
अब 6000 लगभग कंपनियाँ हैं 500 करोड़ के ऊपर की और सिर्फ 2000 है एमएस ट्रेड्स प्लेटफॉर्म पर। एक इंटरेस्टिंग इनिशिएटिव हो सकता है, जैसे हम as a consumer Amazon, Flipkart, TripAdvisor पर जाते हैं तो हमें एक रेटिंग मिलती है सर्विस प्रोवाइडर से। वैसे ही अगर एक किसी प्लेटफॉर्म के ऊपर ये पाँच हजार सात सौ इक्यासी कंपनीज का नाम हो और एमएसएमई जो उनके साथ बिजनेस करते हैं वो रेट करें, हर बायर को रेट करें वो, और रेट किस सिर्फ एक पैरामीटर पर हो रहा है, डिलेड पेमेंट। जो बायर्स पेमेंट डिले कर रहे हैं उनके ऊपर वो रेटिंग दे दें। अब अमेजॉन पे होता है, फ्लिपकार्ट पर होता है, ट्रिप एडवाइजर पे होता है, तो यहाँ पे क्यों ना हो, ताकि लगभग 500 यानी 10% जो अच्छा कर रहे हैं उनको भी हम प्रमोट करें। कई सारे बड़े बिजनेसेस टाइम पर पे कर रहे हैं और जो नहीं कर रहे हैं वे कम से कम ध्यान दे कि उनका नाम, और स्पेशली अगर वो लिस्टेड हैं तो उनको डिसइंसेंटिव है ये करने में, क्योंकि लिस्टेड कंपनीज को पूरी दुनिया देख रही है कि ऐसा नहीं कर सकते हो।
तो SME Express में फिलहाल इतना ही। आज हमने डिलेड पेमेंट्स पर फोकस किया।